Progress is impossible without change. आगे बढ़ना इम्पॉसिबल है बिना बदलाव के। And those who cannot change their minds cannot change anything. और जो इंसान अपना मन नहीं बदल सकता वो कुछ नहीं बदल सकता। You probably don't recognize his name, but Mike Lazaridis had had a defining impact on your life. शायद आप इस नाम को पहचान न सकें, लेकिन माइक लेजरिडिस ने आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। From an early age it was clear that Mike was something of an electronic wizard. बचपन से ही ये चीज़ समझ में आ रहा था लोगों को कि ये लड़का एक इलेक्ट्रॉनिक विजार्ड है, एक तरह का जादूगर है मशीनों का। By the time he turned 4, he was building his own record player out of Legos and rubber bands. जब वो 4 साल का था मात्र, वो प्लास्टिक के टुकड़ों से और रबड़ से अपना गाना सुनने का रिकॉर्ड प्लेयर बना रहा था। देखता था रिकॉर्ड की मशीन खोल करके वो कैसे बना है, वो अपने टुकड़े टुकड़े जोड़ करके गाने की मशीन बनाता था, टेप रिकॉर्डर बनाता था। In high school when his teachers had broken TVs, they called Mike to fix them. और जब वो 10वीं में पहुंचा और उसकी टीचर्स की टीवी ख़राब हो जाती थी तो उसको बोलते थे, माइक हमारा टीवी ठीक करने आ जाओ। In his spare time he built a computer and designed a better buzzer for high school quiz bowl teams. और वो खाली समय क्या करता था, कंप्यूटर बनाया करता था अपना, और स्कूल के लिए जो कॉम्पिटिशन्स वगैरह होती थी उसके लिए बजर डिज़ाइन किया करता था, बटन दबाने का, ताकि आवाज़ आए। Which ended up paying for his first year of college. और इन सब चीज़ों से वो पैसा कमाता था। उसकी पूरी कॉलेज की फ़ीस इसी से दी गई थी फर्स्ट ईयर की। Mike did what so many great entrepreneurs of his era would do. तो माइक ने भी वही किया जो बड़े-बड़े उस ज़माने के बिजनेसमैन करते थे। He dropped out of college. वो अपना कॉलेज बीच में ही छोड़ दिया, पढ़ाई कंप्लीट नहीं किया। It was time for this son of immigrants to make his mark on the world. क्योंकि अब ये उसके लिए मौका था इस दुनिया में अपनी छाप छोड़ने के लिए, कुछ बड़ा कर दिखाने के लिए। कहाँ पढ़ाई के चक्कर में पड़ा है, वो सब कुछ जानता था, जो कुछ किताबें पढ़ा सकती थी वो खुद करता था। Mike's first success came when he patented a device for reading the bar code on movie films. सबसे पहला सक्सेस उसका तब आया था जब उसने एक ऐसा मशीन बनाया था जो फिल्मों के ऊपर बार कोड दिखाया जाता है, लाइन होती है, उसको पढ़ पाता था। Which was so useful in Hollywood that it won an Emmy and Oscar for technical achievement. और वो फिल्म इंडस्ट्री में हॉलीवुड में इतना फेमस था, इतना काम का था कि इसके लिए इसको अलग से अवार्ड दिया गया, टेक्निकल अचीवमेंट के लिए अवार्ड दिया गया फिल्मों की।
That was a small potato compare to his next big invention. लेकिन ये जो खोज की थी एक छोटी सी खोज थी, अभी तो बड़ी वाली खोज करने वाला है। Which made his firm the fastest growing company on the planet. क्योंकि जो खोज इसने की इसके बाद उसकी वजह से इसकी कंपनी इस पूरे धरती पर सबसे तेज़ ग्रो होने वाली कंपनी बनी। Mike's flagship device quickly attracted a cult following. उसने जो अपना सबसे पहला बड़ा चीज़ बनाया, डिवाइस बनाया, उससे एक कल्ट फॉलोइंग पैदा हो गई, फ़ैन पैदा हो गए। जैसे लोग होते हैं अमिताभ बच्चन के फ़ैन हैं हम, रजनीकांत के फ़ैन हैं, ऐसे ही इसके इंस्ट्रूमेंट के लोग फ़ैन हो गए। With loyal customers ranging from Bill Gates to Christina Aguilera. और इसके जो फेवरेट कस्टमर्स थे, जो इसके product को पसंद करते थे, वो बिल गेट्स थे, क्रिस्टीना एगुलेरा थी। ये कौन है?
सिंगर।
अच्छा, सिंगर है ये। ये लोग कहते थे it's literally changed my life, Oprah Winfrey gushed. Oprah Winfrey जो बहुत बड़ी फेमस इंटरव्यूअर हैं, बोलती है इस डिवाइस से तो मेरी ज़िंदगी बदल गई। I can not live without this, इसके बिना तो मैं जी नहीं सकती। And when he arrived at White House, President Obama refused to relinquish his to the Secret Service. और जब प्रेसिडेंट ओबामा जब वाइट हाउस में गए प्रेसिडेंट बनने के बाद, वो अपना सब कुछ बोल रहे थे कि तुम चेक कर लो, चेक कर लो, नहीं सामान वामान चेक कराते हैं, दे देते हैं, तुम देखभाल कर लो हमारे सामान की। बोलते हैं लेकिन ये वाला डिवाइस मैं नहीं दूँगा जो उन्होंने माइक लेजरिडिस की कंपनी से बनाया था, लिया हुआ था। Mike Lazaridis dreamed up the idea for the BlackBerry as a wireless communication device for sending and receiving emails. तो जो उसने बनाया था उसको बोलते हैं ब्लैकबेरी मोबाइल फ़ोन।
हम्म।
ब्लैकबेरी का ही डुप्लीकेट मोबाइल मैंने ख़रीदा था आज से करीब पंद्रह साल पहले, गाज़ियाबाद में एक छोटा सा फ़ोन जिसमें ए बी सी डी का बटन था, उसको हम लोग बोलते थे क्वर्की कीपैड बटन। उस समय आईफोन वगैरह नहीं था, लेकिन एक बड़ा सा फ़ोन, उसमें नॉर्मली फ़ोन में आपके पास फ़ोन में वन टू थ्री फोर का बटन है, और उसमें अगर ए बी सी डी लिखना हो तो वन में ए ए ए तीन बार दबाएंगे तो बी आएगा, ती सी आएगा, फिर टू पर दो बार दबाएंगे तो बटन उस, लेकिन ये पहला वाला फ़ोन था जिसमें सारे बटन्स अलग-अलग थे। ये जो ओरिजिनल फ़ोन था उसको बोलते थे ब्लैकबेरी फ़ोन।
और इवन जो बीच वाला बटन था वो स्क्वायर शेप में नहीं था, बॉल था जिसको आप इधर उधर।
हाँ, ये पहला फ़ोन था जिसमें माउस होता है, वो माउस बनाया था उसने फ़ोन में।
हम्म।
इसके ज़रिए आप कहीं से भी, आज तो बड़ी कॉमन चीज़ है, बट उस ज़माने में कहीं से भी आप ईमेल भेज सकते हैं और ले सकते हैं।
हम्म।
As of summer 2009, it accounted for nearly half the US smartphone market. और गर्मियों में, समर के, मतलब 2009 की गर्मियों में अमेरिका के आधे जो स्मार्टफोन्स थे वो इसी कंपनी के थे। और मैं आपको याद दिला दूं, उस ज़माने तक नोकिया बहुत बड़ी कंपनी थी, लेकिन स्मार्टफोन में नोकिया की फ़ोन नहीं बिकते थे।
हम्म।
आज भी जो आप अपनी जेब में रखे हैं फ़ोन, वो शायद स्मार्ट, नोकिया का ही होगा। 2014 जब हमारे बीजेपी की सरकार आई थी, its market share had plummeted to less than 1%.
ले
वो जो 50 परसेंट का मार्केट शेयर था, 50 परसेंट लोग दुनिया के यूज़ करते थे ब्लैकबेरी, 2014 में एक परसेंट हो गया।
पाँच साल के अंदर अंदर। फाइव इयर्स के अंदर अंदर।
पाँच साल के अंदर अंदर कड़कड़ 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 खत्म हो गई company.
बीजेपी साला बन गया।
When a company takes a nosedive like that, we can never pinpoint a single cause of its downfall. So we tend to anthropomorphize. जब कोई कंपनी इतनी ज़ोर से नीचे गिरती है, नोज फॉल करती है, अपने नाक के बल ज़मीन पे गिरती है, तो कोई एक कारण नहीं होता है। इसलिए हम इस, उसको बोलते हैं ये इसके किस्मत में ही था ख़त्म होना, उसको समझ में नहीं आया क्या करना था। ब्लैकबेरी फेल्ड टू अडेप्ट। हम कहते हैं ज़माना बदल गया और ब्लैकबेरी उसके साथ बदली नहीं। अडेप्ट करना मतलब अपने आप को परिस्थिति के साथ बदलना, वो नहीं किया ब्लैकबेरी ने, ऐसा लोग मानते हैं, इसलिए कंपनी ख़त्म हुई। Yet adapting to a changing environment isn't something a company does, it's something people do in a multitude of decision they make every day. लेकिन जब हम ये कहते हैं कि ये कंपनी नहीं बदली, तो वो कंपनी थोड़ी बदलती है, बदलते तो हम लोग हैं
हाँ।
ढेर सारे decisions के थ्रू। हर रोज़ जब हम अलग-अलग डिसीजन लेते हैं तो हम अपने आप को बदलते हैं या नहीं बदलते हैं। As a co-founder and president and co-CEO, Mike was in charge of all technical and product decisions on BlackBerry. Mike Lazaridis इस कंपनी का को-फाउंडर था, प्रेसिडेंट था और को-सीईओ था, इसलिए इस कंपनी में सारे टेक्निकल और product decisions यही लेता था। Although his thinking may have been the spark that imagined the smartphone revolution, his struggles with rethinking ended up sucking the oxygen out of his company and virtually extinguishing his invention. तो ऐसा हो सकता है, बिल्कुल सही बात है कि इसी के दिमाग से वो आइडिया चमका, वो नया आइडिया जिसकी वजह से ब्लैकबेरी का फ़ोन दुनिया में आया। लेकिन माइक लेजरिस की कमी थी और वो थी रीथिंकिंग। वो अपने product को फिर से सोच नहीं पाया और उसी वजह से ये कंपनी पूरी ख़त्म हो गई। तो सोचा तो उसने, एक नया product बनाया, लेकिन उसको रीथिंक नहीं किया, फिर से नहीं सोचा, इसलिए कंपनी ख़त्म हो गई।